दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं कि Paytm Money में हम जो है SIP कैसे कर सकते हैं। SIP आप जो है Stocks में भी कर सकते हैं और म्यूचुअल फंड्स में भी कर सकते हैं। म्यूचुअल फंड्स का SIP डेमो मैंने एक दूसरे वीडियो में दिखाया है, लेकिन आज हम देखेंगे कि शेयर्स में SIP कैसे कर सकते हैं। SIP का मतलब होता है सिस्टमैटिक Investment Plan. इसका मतलब ये होता है कि एक फिक्स्ड इंटरवल पर एक फिक्स्ड अमाउंट को लेकर आप किसी भी एक इंस्ट्रूमेंट में, शेयर में, ETF में, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते रहेंगे। SIP का फ़ायदा क्या होता है कि समझिए स्टॉक का ग्राफ ऐसे जा रहा है, आपने हर पॉइंट पे अपना परचेज किया है तो आपका जो बाइंग है वो मार्केट के साथ जो है टैलीड है। अगर आपने अपना बाइंग सारा यहाँ कर लिया होता तो जो है आप यहाँ पर एवरेज करने का अपॉर्चुनिटी खो देते, या फिर हो सकता है कि आपके पास जो है अमाउंट लमसम यहाँ अवेलेबल नहीं है, तो आप एक प्लान बना लीजिए कि मार्केट के साथ जब मार्केट नीचे जाएगा तब भी आप अमाउंट डालेंगे, जब ऊपर जाएगा तब भी आप अमाउंट डालेंगे, तो आपका जो है ओवरऑल रिटर्न अच्छा बन जाता है। SIP जो है एक बहुत ही स्टैंडर्ड तरीका है, एक अच्छा डिसिप्लिन्ड तरीका है इन्वेस्ट करने का। मैंने पहले आपको बताया है कि मैं तीन Stocks में SIP करता हूँ और मैं जो है सिर्फ उन्हीं Stocks को खरीदता हूँ। सो SIP जो है एक अच्छा इंस्ट्रूमेंट है। हम इन्वेस्ट का जो बटन है Stocks के अंदर उसे क्लिक करके शुरू कर सकते हैं इस प्रोसेस को, या फिर ऊपर ऑप्शंस में जाकर यहाँ पर इक्विटी को सेलेक्ट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट रेडी हमारा अकाउंट है। अगर आपने अकाउंट नहीं खोला है या केवाईसी पूरा नहीं किया है तो उस वीडियो को देखिए प्रोसेस कैसे होता है, और अकाउंट ओपन करने का ओरिजिनल जो लिंक है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो चलिए हम इक्विटी को क्लिक करते हैं। अपना पासकोड हम यहाँ एंटर करेंगे। पासकोड एंटर करने के बाद इक्विटी का स्क्रीन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर वॉच लिस्ट में हम फिर से जाएंगे और जिस शेयर में, जिस स्टॉक में हमें SIP करना है उसे पहले हम वॉच लिस्ट में ऐड करेंगे। सो ऐड करने के लिए यहाँ पर ये प्लस का बटन है, तो हम प्लस क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर अभी जो है जो हमें स्टॉक चाहिए, मैं टीवीएस मोटर्स को आज सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो इसे सेलेक्ट करके इस बटन को दबाकर हम जो है इसे ऐड कर देंगे वॉच लिस्ट में। अब हम टीवीएस मोटर्स में जाएंगे। अब आपको जो है सेल और बाय के ऑप्शन तो दिख जाते हैं जब आप इसे क्लिक करते हैं, लेकिन SIP के लिए आपको इन तीन डॉट्स को क्लिक करना होता है। इसे जब आप क्लिक करेंगे तो आप देखिए SIP का ऑप्शन आ जाता है, स्टार्ट SIP। सो हम स्टार्ट SIP को क्लिक करते हैं। अब देखिए SIP में Stocks में जो है Paytm Money, देखिए अभी SIP में Paytm Money जो है हमें मंथली और वीकली का ऑप्शन देता है। आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन योर कंफर्ट। मैं जनरली महीने में दो बार करना पसंद करता हूँ, लेकिन weekly is also good, so मैं वीकली सेलेक्ट कर लेता हूँ। मुझे लेने हैं पाँच शेयर्स।
हर हफ्ते पाँच शेयर्स ले लो मेरे लिए। एंड किस दिन करना है हफ्ते के, सो, हफ्ते का जो दिन है, महीना होता तो वो डेट पूछते, तो डे, डे आप जो है सारे वर्किंग डे सेलेक्ट हो गए। कभी किसी कारण अगर थर्सडे को मार्केट बंद हुआ तो आपका SIP जो है वो फ्राइडे पे अपने आप शिफ्ट हो जाता है, तो नेक्स्ट वर्किंग डे पर जो है आपका चला जाता है। तो हम जो है थर्सडे सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर बड़ा सिंपल है, स्टॉक का प्राइस जो भी होगा मार्केट खुलते ही सुबह एवरी थर्सडे मेरे पाँच शेयर्स परचेज हो जाएंगे। स्टार्ट SIP के लिए मुझे ये बटन दबाना है। सो मैंने स्टार्ट SIP दबा दिया और देखिए ये SIP सेटअप हो गया है। मेरे Paytm Money अकाउंट में जो मार्जिन है, जो अमाउंट मैं फंड्स ट्रांसफ़र करता हूँ वो सफिशेंट होना ज़रूरी है। तो अगर ये साढ़े छः सौ का शेयर है तो लगभग जो है पाँच शेयर खरीदने के लिए मेरे पास साढ़े तीन से चार हज़ार रुपये जो है अकाउंट में हमेशा होने चाहिए, तब जाके ये SIP सक्सेसफुली ये होगा। अब इन्होंने ये बहुत अच्छी चीज़ की है, वो बोल रहे हैं कि you will be notified on the date of SIP, please make sure that funds are available one day before SIP, fair enough. And SIP का जो फाइनल ऑर्डर अमाउंट है, right, will depend on the market price. Of course price तो चेंज होता रहेगा एंड वही आपका प्लान है कि प्राइस ऊपर नीचे होता रहे, आप हर पॉइंट पर SIP करते हुए अपना होल्डिंग्स बढ़ाते जाए। सो ये हो गया SIP करना स्टॉक्स में, बड़ा ही सिंपल है। अब अगर आपको चेक करना है कि आपके अलग-अलग SIPs कहाँ है और उसे मैनेज करना है तो वो भी बड़ा ही ईजी है। अपने SIPs को चेक करने के लिए आप डैशबोर्ड में जाइए, डैशबोर्ड पर आप स्क्रॉल करेंगे तो देखिए आपके अपकमिंग स्टॉक SIPs आपको दिखते हैं। तो देखिए हर वीक का यहाँ पर डेट आ गया है और कितनी क्वांटिटी का कौन सा स्टॉक है। मेरे, मेरा इस वक्त एक ही SIP सेटअप है इक्विटी में, TVS Motors, तो वो यहाँ पर दिखा रहा है। अब इसे मैनेज करने के लिए ये व्यू मोर का बटन है, तो हम व्यू मोर को क्लिक करेंगे और देखिए यहाँ पर जो है स्टॉक SIPs का ऑप्शन है, प्राइस अलर्ट्स और GTT फीचर्स भी है जिनके बारे में हम अलग वीडियो बना रहे हैं। अब यहाँ पर जो है हर आने वाला SIP हम देख सकते हैं और हम जो है उसे एडिट भी कर सकते हैं। यहाँ से अगर हमें एडिट करना हो तो इसे क्लिक करके जो है क्वांटिटी चेंज कर दीजिए और मॉडिफाई कर दीजिए। अगर डिलीट करना है तो डिलीट का बटन दबा दीजिए, एज सिंपल एज दैट। तो चलिए TVS Motors के इस SIP को हम एडिट करके देखते हैं। तो ये जो वीकली ऑप्शन है उसमें पाँच के जगह हम इसे कर देते हैं चार शेयर्स। सेम डे थर्सडे हमने रखा है और यहाँ मॉडिफाई का बटन हम दबा देंगे। सब आप देखिए जैसे ही हमने एक SIP को मॉडिफाई किया, सारे SIPs जो है इस शेयर के मॉडिफाई हो गए, एज सिंपल एज दैट। अगर यहाँ पे मल्टीपल स्टॉक्स होते हैं तो उन सबका टोटल अमाउंट जो आपको लगने वाला है इस वीक में वो दिखाई देता। आपके कुछ स्टॉक्स के वीकली SIP हो सकते हैं, कुछ के मंथली हो सकते हैं, तो ये डेट्स और अमाउंट्स जो है उस हिसाब से वेरी करते रहेंगे। अगर हमें ये SIP डिलीट करना है तो अगेन इसे क्लिक करेंगे हम, यहाँ पर जो है स्टॉक के नाम पर क्लिक करेंगे और नीचे जो है डिलीट का बटन हम क्लिक कर सकते हैं। अगर हमने डिलीट दबाया, कंफर्म SIP डिलीशन के लिए यहाँ पर टिक मार्क कीजिए और SIP deleted successfully आ गया। आप देखिए स्टॉक SIPs में अब कुछ भी नहीं है, यहाँ पर सब कुछ जो है वो कैंसिल हो गया है। सो Paytm Money में Stocks में SIP करना बड़ा ही ईजी है। आपको अगर म्यूचुअल फंड्स में कैसे करते हैं SIP, उसका तरीका थोड़ा सा अलग है, तो उसका मैं अलग वीडियो बनाकर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। आपके कोई सवाल हो तो मुझे कमेंट्स में पूछिए। मिलेंगे अगली बार।